नमस्कार दोस्तों, फ्री ऑनलाइन बेकिंग क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं मीना जैन। आज हम बना रहे हैं एक पाउंड का perfect measurement के साथ ये पाइनएप्पल फ्लेवर का एक खूबसूरत सा केक। इसे स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे, घर पर बहुत आसानी से कैसे बनता है ये, और गर्मियों में क्या प्रॉब्लम आती क्रीम फैटने में, हमारे बेकरी स्टाइल हम sponge घर पर कैसे बना सकते हैं, ये सब देखेंगे हम। तो चलिए आइए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो हमने 170 ग्राम ये premix लिया है, वे, ये vanilla premix है और इसे हम एक बार छान लेते हैं। और उसमें 90 ml हमने पानी डाला है, थोड़ा सा पानी पहले बचा लिया है और इसे स्लो स्पीड पर हम एक से दो मिनट पहले बीट करेंगे। फिर हम ये बचा हुआ पानी भी डाल देंगे और फिर फुल स्पीड पे तीन से चार मिनट हम इसे बीट करेंगे। ये देखिए आप, इस तरह से हम बीच बीच में बीटर को रोक कर साइड का बैटर भी स्क्रैप करके फिर से बीट करेंगे। इस तरह से ये हमारा बीट हो गया। ये देख रहे हैं जैसे कि आप, ये बढ़िया। अब हम इसमें एक टेबल स्पून रिफाइंड oil डालेंगे और इसे oil डालने के बाद सिर्फ हमें मिक्स करना है एक मिनट के लिए, हमें ज़्यादा यहाँ पर नहीं फेंटना है। इस तरह से हमारा ये बैटर तैयार हो गया। आप देख रहे हैं रिबन कंसिस्टेंसी वाला है, मतलब एक फ्लो में रिबन में गिर रहा है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। हमने सबको अच्छे से मिक्स किया है। एक से दो बार कट एंड फोल्ड्स मेथड से हम यह मिक्स कर लेते हैं। और इसे तैयार पॉट में सिक्स इंच का पॉट लिया है, oil लगाया है, बटर पेपर लगाया है और ये बैटर हमने इसमें डाल दिया है। जैसे कि हम सबसे पहले कढ़ाई को या ओवन को प्री हीट करने के लिए रखते हैं, वैसे ही हमने इसे शुरुआत में प्री हीट करने के लिए रख दिया था कढ़ाई को, जैसे हम पिछली कई वीडियो में देख चुके हैं। अगर ओवन में इसे बेक करना है तो 160 डिग्री पर हम ओवन को बेक प्री हीट कर लेंगे और ऊपर नीचे दोनों तरफ हीट देकर और उसे रख देंगे और फिर ऊपर की हीट बंद कर देंगे और इस तरह से बेक कर लेंगे। लेकिन अगर जिस किसी के पास ओवन नहीं है और वो भी घर से बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं तो इस तरह से हम कढ़ाई या कुकर में बेक कर सकते हैं, भगोने में भी बेक कर सकते हो आप। तो नीचे नमक या रेत रखेंगे और ऊपर रिंग रख के आप पॉट रख दीजिए और स्लो फ्लेम पर गैस की फ्लेम को एकदम कम करें और इसे 30 से 35 मिनट हम इसे बेक कर लेंगे। हमने अभी 35 मिनट इसे बेक किया है तो ये एक परफेक्ट हमारा sponge तैयार हो गया, Bakery style sponge. ये आप जैसे कि आप देख रहे हैं, एक बहुत ही बढ़िया कलर आया है और इसने साइड भी छोड़ दी है। इसका मतलब कि हमारा ये sponge अच्छे से बेक हुआ है और ये बहुत ही आसानी से ठंडा होने के बाद निकल जाता है। हमने ठंडा किया, साइड छुड़ाई और इसे टिन से बाहर कर लिया है। अब हम इसे आइसिंग करते हैं इसकी। तो हमने एक टेबल स्पून क्रश लिया है, साथ में चार से पाँच टेबल स्पून हमने पानी मिलाया है। ये क्रश मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं और अगर आप घर पर बनाना चाहें तो इसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पर है, मैं लिंक डाल दूँगी। इसे हम शुगर सिरप जैसा यूज़ करेंगे। और ये देखिए, ये मैंने क्रीम ली है, whipping cream है, नॉन डेयरी प्रोडक्ट है। और इसे गर्मियों में हम इस तरह से थोड़ा आइस वाला लेते हैं, जैसे कि हम देख रहे हैं, और फिर बीट करेंगे तो हमारी क्रीम कभी भी ड्राई नहीं होगी। आप ये सीज़न के हिसाब से हल्का फुल्का इसमें चेंज करना पड़ता है। जैसे अगर ठंड है तो हम पूरी मेल्टेड क्रीम लेंगे और गर्मियाँ हैं तो हल्का सा इसमें आइस रहे उतना ही हम इसमें बीट करना चालू कर देंगे। तो ये हमारी परफेक्ट क्रीम बीट हो जाएगी। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे एक स्टिप पिक आ गए हैं। जिस शेप में हम क्रीम को छोड़ रहे हैं उसी शेप में वो टिकी रहे, मतलब हमारी क्रीम परफेक्ट बीट हो चुकी है। 10 से 15 मिनट हमें लगेंगे इसे बीट करने में। और इसकी पहचान है, ये हमने बाउल को उल्टा किया और ये गिर नहीं रही है, मतलब हमारी क्रीम अच्छे से बीट हो गई है। ये देखिए, जैसे हम स्पैचुला पे ले रहे हैं तो ये हमारी नीचे नहीं गिर रही है, हम उल्टा कर रहे हैं और जिस शेप में हम इसे छोड़ रहे हैं उसी शेप में ये टिकी हुई है। जैसे आप देख रहे हैं, इस तरह से ये परफेक्ट क्रीम अगर बीट होगी तो आपकी कभी भी मेल्ट नहीं होगी। अब हमने ये sponge लिया है और इसे तीन लेयर में कट कर लिया है। ये देखिए, अंदर से बहुत ही बढ़िया बेक हुआ है। और अब हम इस तरह से झिक में हम कट कर लेते हैं तो ये हमारी तीनों लेयर बहुत ही आसानी से बाहर हो जाएगी। अगर आप बिगनर से हैं तो यहाँ पर टू लेयर में भी कट कर सकते हैं शुरुआत में। ये इस तरह से हम हमारे नाइफ वाले हाथ को हम एक ही जगह रखेंगे और टेबल को घुमाएंगे तो ये हमारा बढ़िया लेयर निकल आएगी।
ये देखिए, ये भी बहुत ही बढ़िया लेयर आ गई है बाहर। इस तरह से हमने तीनों लेयर कट कर ली है और जो बॉटम लेयर है उससे हम उल्टा करते हैं और नीचे का जो हार्ड पार्ट है उसे थोड़ा सा ट्रिमिंग कर लेते हैं। इस ऐसा करने से हम जो शुगर सिरप डालेंगे वो अच्छे से ये सोक कर लेगा और ये भी सॉफ्ट हो जाएगी। इस तरह से हमारी बॉटम लेयर भी सॉफ्ट हो जाएगी और हम इसमें तीन से चार चम्मच ये शुगर सिरप डाल सकते हैं। अगर हमारा केक एक से दो दिन पहले बेक किया हुआ है तो हम चार से पाँच चम्मच इसमें डाल सकते हैं शुगर सिरप। और फ्रेश sponge में दो से तीन चम्मच ही डाल दें आप। ये इस तरह से हमने डाला है और ये क्रीम को हमने लगाया और उसमें हमने क्रश मिलाया है। ये क्रश होममेड है, आप इसकी लिंक देख सकते हैं या मार्केट का क्रश भी ले सकते हैं। इस तरह से हमने ये चंक्स वाला पाइनएप्पल लगाया है। मार्केट में टीन में पाइनएप्पल इजीली अवेलेबल है। इस तरह से हम ये फ़र्स्ट लेयर कंप्लीट किए और साइड में अब हम सबसे पहले हम ये साइड को फिल करेंगे। जो गैप है उसे फिल करेंगे। इससे हमारा केक की जो ऊपर वाली लेयर जो हमने रखी है वो तिरछी नहीं होगी और हमारा केक एकदम स्ट्रेट रहेगा। तो सबसे पहले हम साइड को फिल करते हैं, उसके बाद हम ये शुगर सिरप लगाएँगे फिर से और फिर से इसी तरह से हम ये लेयर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर आप कोई भी फ्लेवर बन का केक बना सकते हैं, जैसे अभी हम पाइनएप्पल फ्लेवर का बना रहे हैं। आप इसी तरह से स्ट्रॉबेरी, मैंगो, कीवी, पान, अलग-अलग फ्लेवर के केक इसी तरह से आप बना सकते हैं। अलग-अलग फ्लेवर के क्रश डालें और इस तरह से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम ने थर्ड लेयर लगा दी है और उसे भी हम अच्छे से सोक कर लेते हैं। शुगर सिरप से आप ये पाइनएप्पल क्रश में हमने पानी डाला है। आप सिर्फ नॉर्मल वाटर लेकर उसमें एक चम्मच पिसी हुई शक्कर डालकर भी शुगर सिरप तैयार कर सकते हैं और वो भी ले सकते हैं। आप यहाँ पर कोई फ्रूट का जूस लेना चाहें तो वो भी ले सकते हैं और इस तरह से केक को सोक करवा सकते हैं। सोक करने से केक अंदर से ड्राई नहीं होता है, सॉफ्ट बना रहता है। दो से तीन दिन तक हम इसे फ्रिज में रख सकते हैं। तैयार sponge को भी हम दो से तीन दिन तक बाहर रख सकते हैं और फ्रिज में अगर क्लीन रैप में रैप करके रखेंगे तो और एक एयर टाइट डिब्बे में डालकर रखेंगे तो चार से पाँच दिन भी हमारा sponge ख़राब नहीं होगा।
इस तरह से हमने ये तैयार किया है और अब हमने साइड में क्रीम लगाई और क्रम कोटिंग कर लिया है। क्रम कोटिंग करने के बाद हमने फाइनल फिनिशिंग के लिए क्रीम लगाई और उसे भी एक बार हमने इस तरह से क्लीन कर लिया है। अब हमने एक नाइफ़ पर एक ड्रॉप ब्लू कलर लिया है और इसी तरह रेंडमली हमने कहीं पर भी लगा दिया है और साथ में एक पिंक कलर का ड्रॉप लिया है और उसे भी लगा दिया है, जिसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इस तरह से ये हमारा एक डबल शेड का केक तैयार हो रहा है। तो जैसे कि हमारी कस्टमर की डिमांड थी कि किसी बच्चे की ड्रेस का कलर ब्लू और पिंक है, तो हमें उसी कलर में इसे बनाना है। तो हमने इस तरह से ड्रॉप डाल दिए हैं और इस तरह से आप शेड डाल दिया है। आप चाहें तो पूरे क्रीम में भी एक ड्रॉप डालकर क्रीम तैयार कर सकते हैं और उसे भी लगा सकते हैं। इस तरह से हमने ब्रश से एक इफ़ेक्ट दे दिया है और मेरे पास ये एक पेपर का टॉपर है तो वो भी मैंने लगा दिया है। उसकी जो नीचे की डंडी थी वो निकाल दी हमने स्टिक और उसे हमने चिपका दिया। अभी मुझे इस तरह का डिज़ाइन बनाना था। आप चाहें तो उसे उसे स्टिक को अंदर, केक के अंदर डालकर भी ये पैटर्न आप खड़ा करके भी बना सकते हैं। इस तरह से हमने ये लगाया है और स्टार नोज़ल से रोजेट बना दिए हैं। साथ में ये पेपर के बटरफ्लाई और ये टॉपर लगा दिए हैं। अब हमने नीचे की बाउंड्री भी बना दी है और अब मैं ये ग्रीन कलर की क्रीम तैयार कर रही हूँ और लिफ्ट के लिए तो इस तरह से हमने क्रीम में एक ड्रॉप ग्रीन कलर डाला है और उसे तैयार कर लिया है। मैंने यहाँ पर लिक्विड कलर डाला है, आप पाउडर कलर, जेल कलर कोई भी ले सकते हैं। इस तरह से ये एक, एक ड्रॉप और डाला है, थोड़ा लाइट लग रहा है मुझे, और फिर से अच्छे से मिक्स कर लिया है। जब भी आपके पास क्रीम बची हुई हो तो उसे आप स्पैचुला से एक बार अच्छे से इस तरह से मिक्स करेंगे तो आपकी क्रीम के एयर बबल्स निकल जाएंगे और एकदम फिर से फ्रेश हो जाएगी। क्रीम अगर थोड़ी देर रखी रहती है तो उसमें एयर बबल्स आ जाते हैं, तो इस तरह से करना ज़रूरी होता है। और ये अगर क्रीम बच गई है और अगले केक में हमें यूज़ करना है तो हम इस क्रीम को अंदर जो हमने लेयर लगाई है उसी में हम यूज़ करते हैं। हम बाहर की लेयर में कभी भी ये क्रीम यूज़ नहीं करते हैं, इससे हमारी फिनिशिंग सही नहीं आती है। तो जब भी क्रीम बच जाए तो आप अंदर की लेयर में लगाएँ। बची हुई क्रीम को एयर टाइट कंटेनर में रख के एक से दो दिन आप फ्रिज में रख सकते हैं और अगले केक में आप यूज़ कर सकते हैं अंदर की लेयर में। तो इस तरह से ये हमने पूरा केक तैयार किया है और साथ में ये बहुत ही खूबसूरत से पल्स लगा दिए हैं और इस तरह से ये हमारा तैयार हो गया है। अब यहाँ पर नाम लिखने की बारी आती है तो अगर कस्टमर को नाम लिखवाना है तो आप कोई भी प्लंजर से कट करके फाउंडेंट का या आप इसी क्रीम को कोई नोज़ल में भरकर आप नाम लिख सकते हैं। और इस तरह से ये हमने केक तैयार किया है। तो ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सा हमारा एक Bakery style cake बहुत आसान तरीके से घर पर तैयार हो गया है और हम कस्टमर को दे सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, एक पाइनएप्पल फ्लेवर का perfect measurement के साथ एक ये बढ़िया खूबसूरत सा केक। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।